आस्मान में देखी गई रहस्यमई रोश्णी चमकती चीज ने उड़ाई लोगों की नीद सोशल मीडिया पर वायरल हुई तस्वीरें पंजाब के पठान कोर्ट समित कई उत्तर भारतिय शहरों में शुक्रुवार को आस्मान में रहस्यमई रोश्णी देखी गई शाम को करीब 6 बच कर 50 मिनट पर लगभग 5 मिनट तक लोग आस्मान में ये रोश्णी देखकर हैरान रह गए इस घटना करम को कुछ लोगों ने अपने कैमरे में रेकॉर्ड भी कर लिया अब सोशल मीडिया पर कई वीडियो वारल हो रहे हैं जिसमें रहस्यमई रोश्णी को सीधी लाइन में जाते हुए देखा जा सकता है स्थानिय लोगों के अनुसार ये कुछ ऐसा ही था जैसे कि आप रात के अंधेरे में किसी ट्रेन को गुजरते हुए दूर से देखते हैं पूरे पांच मिनट तक ये चमकदार रोश्णी दिखाई दी और फिर बाद में गायब हो गई फिलहल वीडियो वारल होने पर लोग इसको लेकर अटकलें लगा रहे हैं मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो जम्मू कश्मीर में जम्मू, सांबा, कठवा, उधंपुर, राज़ौरी और पुंच जैसे जिलों के लोगों ने इस रोश्णी को देखा तो पंजाब के पठान कोर्ट समेत कई अन्ने जिलों में भी ये नजारा देखा पाकिस्तान के साथ लक्ती सीमा पर आसमान में चमकिली चीज़ देखने पर लोगों ने इसे रोकेट समझा जबकि कुछ लोगों का मानना था कि ये पाकिस्तान की ओर से भेजे गए ड्रोन थे हाल ही में पडोसी देश से भारतिय इलाकों में कई बार ड्रोन के जरिये घुसपैट की गई है सोशल मीडिया पर तो कुछ लोग इसके यूएफो होने के भी दावे कर रहे हैं शुकरुवार को आसमान में रहसे में रोशनी दिखने पर लोगों ने इसे मोबाइल कैमरे में कैद किया इस संबंध में जानकारी मिलते ही सुरक्षा एजनसियां भी सतर्क हो गई है और जानकारी हसिल करने में जुट गई है घटना को लेकर पहले आई मीडिया रिपोर्ट्स में कहा गया था कि ये एलन मस्क की कंपनी स्टारलिंग के सैटलाइट है जो पृत्वी की निचली कक्षा में यात्रा कर रही है हाला कि बाद में एक रिपोर्ट में रक्षा सूत्रों ने पुष्टी करते हुए बताया कि ये एक सैटलाइट है बता दें कि ये पहली बार नहीं है जब आस्मान में कोई ऐसी चीज देखी गई हो खबरों की माने तो इसी साल जून में गुजरात के जूनागर, उपलेटा और सौराश्टर के करीबी क्षेत्रों में रात के समय रहस्य में ही रोश्णी नज़र आई थी जिसके बाद उसके यूफो होने की अटकलें लगाई गई थी फिलहाल आप ताजा घटना करम पर क्या कहेंगे हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं पंजाब केसरी के लिए अरुन सुन्धराल की रिपोर्ट हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूटीब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद